लेटेश अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए नमीमबई की तलोजा पुलिस ने पेंधर गाउं से अपरण किये गए चार साल के मासूम को पांच घंटे के भीतर ही बरामत कर लिया है पुलिस ने बच्चे का पहरण कर फरार होने की फिराक में लगे आरोपी मजीरूल मसूरूदिन हक को भी भीवंडी बस डिपो से गिरफतार कर लिया है जो नवन के पुलिस उपायोकतर सुरेश मेंगने ने एक प्रेस कॉन्फरेंस में इसकी जानकारी देते हुए बताया कि आरोपी मासूम की बहन से शादी करना चाहता था मना करने पर उसने चार साल के उसके भाई का पहरण कर लिया देखे रिपोर्ट तलोजा पुलिस ने चार साल के एक मासूम के अपहरण के मामले का परदाफास करते हुए आरोपी मजीरूल मसूरुदिन हक को गिरपतार कर लिया है वहीं बच्चे को भी सकुसल उसके घरवालों के पास पहुँचा दिया है गटना 17 सितंबर के शाम की है जब आरोपी मजीरूल ने तलोजा के पेंधर इलाके में रहने वाले अपने पढोसी के चार साल के बच्चे को अपहरण कर लिया पुलिस उपायोकतर सुरेश मेगने ने आज एक प्रेस कॉनफरेंस में बताया कि आरोपी मजीरूल पढोस की एक लड़की से साधी करना चाहता था जब उसने मना किया तो उसके चार साल के भाई के अपहरण की दी थी उसने वैसा ही किया हलांकि शिकायत के बाद हरकत में आई तलोजा पुलिस ने महच पांच घंटे के भीतरी अपहरण करता मजीरूल को भिवंडी बस डिपो से बच्चे के साथ गिरपतार कर लिया जो भागने की फिराक में था DCP सुरेश मेगने ने और क्या कुछ कहा आये सुनाते हैं नाम मजरूल हक करके है जो वेस्ट बेंगाउल का है जो आपने पडोस में रहने वाली एक 23 साल की लड़की के साथ एक तरफा प्यार करता था और उसको बार-बार शादी के लिए जबरदस्ती करता था उसकी मा ने और उसको पस्ट शब्दों में मना किया था कि हम उसके साथ शादी नहीं कर सकते लेकिन वो बार-बार उसका पिछा करता था साथ तारीकों इसी महने में वो उसका पिछा करते हुए कई कमपनी से वो काम से आते हैं समय उसको रास्ते में रोक के उसने धंकी दिया था कि अगर तुम मेरे साथ शादी नहीं किया तुम्हें तेरा जो छोटा भाई ये चार साल का उसको किड्नियाप करके उसको जान से मार डालूंगा ये पहले इंसिडन्स हुआ था तो ये मद्य नजर रखते हुए पुलिस तुरंत हरकत में आई है और हमने हमारे दो-चार टीम्स बना के इसका एक्यूस को ढूनना शुरू किया क्योंकि हमें लगता था कि अगर देर हो गई तो छोटे बच्चे की जान जा सकत है इसलिए पुलिस ने तुरंत इसका स्पिडित इन्वेस्टिगेशन किया और इसमें हमें 24 घंटे के अंदर कामया भी मिली कंसर्न आक्यूस को हमने अभिवंडी से गिरपतार किया है और वो चोटे बच्चे को उससे कबजे में लिया है आगे का इन्वेस्टिगेशन सीन पूरे टीम की सरहना की जिनकी मुस्तैदी के कारण मासूम को बचाया जा सका पूलिस आगे की जाच में जुट गई है ब्योरो रिपोर्ट टीवी वन इडिया